तो जैसा कि आपको पता है, गलवान वैली में उस दिन जो लड़ाई हुई थी, उसके बाद से जो रिपोर्ट्स आया है, उसमें इस तरह के कांटीले वायर्स और बार्ब पाए गए हैं, जिसके वो हमारे इंडियन आर्मी की तरफ से वहाँ से जब्त किए गए थे। उस दिन जो खबर आई थी, उसके बाद ये था कि बहुत सारे लोग जो है वो घाटी में नीचे नदी के पास गिर भी गए थे, क्योंकि काफ़ी ऊँचे जगह पे वो लड़ाई हो रही थी, जिस वजह से जो सोल्जर्स का खोज जो था वो चालू था। अभी आज, अभी रात को ये खबर आई है द हिंदू की तरफ से कि कुछ जो मिसिंग सोल्जर्स थे वो एक्चुअली चाइनीज़ ने उसे कैप्चर कर लिया था और उस वो दस थे एक्चुअली, और वो आज शाम को, थर्सडे को शाम को पाँच बजे चाइनीज़ ने लौटाया है उसे। आफ्टर मेजर जनरल लेवल वाले टॉक्स के बाद उन्हें वो लौटा दिए। इस पूरे जो, जो दस इंडियन आर्मी पर्सनल जो आए हैं उसमें से उसमें से लेफ्टिनेंट कर्नल भी हैं, तीन मेजर हैं जो कि उनके कस्टडी में थे। सेपरेट टॉक्स सेपरेट टॉक्स जो है आर्मी के बीच में, आर्मी स्पोक्समैन की तरफ से अब ये स्टेटमेंट आई है कि अब फ़िलहाल और कोई इंडियन ट्रूप्स जो है वो मिसिंग नहीं है हमारे इस एक्शन से। इसके बाद कमेंट्स और ट्वीट्स जो चल रहे हैं उसमें ऐसा है कि राहुल गांधी ने ऐसा पूछा था कि हमारे सोल्जर्स वहाँ पे अनार्म्ड क्यों गए थे, तो उसके जवाब में एस जयशंकर ने ये क्लियरफाई किया था, वो भी ट्वीट से ही क्लियरफाई किया था कि हमारे जवान कभी भी अनआर्म्ड कहीं नहीं जाते हैं, जब भी वो, और ख़ास करके वो जब भी एलएसी के सामने हो तो वो बिल्कुल अनआर्म्ड नहीं जाते हैं। लेकिन हमारे हमने जो ट्रीटी जो साइन करा था as per treaty of 1996 and 2005, उस वजह से वहाँ पर हम फायर आर्म्स यूज़ नहीं कर पा रहे थे, जिस वजह से हम लोग फीस्ट लड़ाई किए। दूसरी बात ये कि हम लोग को वहाँ पर ट्रैप कर लिया गया और आउटनंबर्ड हो गए हम लोग। वहाँ पे वो जो चाइनीज़ थे वो बहुत ज़्यादा नंबर में थे और हम लोग की यहाँ पे छोटी छोटी टुकड़ी गई थी पहले, जिस वजह से हमारी कैजुअलिटी हो गई। फिर भी आगे ऐसे यूएस एजेंसी के जो कुछ इंटेलिजेंस के कुछ जो खबर निकल के आई है, तो उनका ये कहना है कि 35 सोल्जर्स उनके कैजुअलिटी हुए हैं और हमारे सिर्फ 20 ही हुई है। दूसरा, कुछ रिटायर आर्मी चीफ्स भी है जो हैं वो लोग भी अब ट्वीट्स कर रहे हैं, तो उनमें एक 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 का ऐसा ट्वीट आया है, उन्होंने ऐसा कहा है कि आर्टिकल सिक्स जो है 1996 एग्रीमेंट का, वो ये बताता है कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के अंदर कि टू किलोमीटर्स फ्रॉम एलएसी कोई भी साइड बायोडिग्रेडेशन वाला कुछ यूज़ नहीं करेगा, हैजार्डियस केमिकल वेपन यूज़ नहीं करेगा, कोई ब्लास्ट ऑपरेशन नहीं करेगा, ना ही कोई गन से चलाकर एक्सप्लोजिव चलाकर हंट करेगा, या फिर मान लीजिए किसी को खोज रहा है या फिर कुछ कर रहा है, तो कुछ ऐसा कुछ भी फायर वर्क्स उसमें या फिर एमुनेशंस कुछ भी यूज़ नहीं करेगा दो किलोमीटर के अंदर में। और ये अगर आप ट्रेनिंग कर रहे हैं आपस में अपने ही अपने ही खेमे के अंदर, तो उसमें शॉर्ट रेंज और जो धी और थोड़े दूर तक चलता है, छोटी बंदूकें जो हैं वो आप यूज़ करके उसमें काम कर सकते हैं, उसका अलाउड था।
दूसरा एक और लेफ्टिनेंट जनरल एच एस पनाग ने ये कहा है कि ये सारा कुछ जो एग्रीमेंट था उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि ये सिर्फ और सिर्फ आपका बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए होगा। बॉर्डर मैनेजमेंट में आप फायरवर्क्स यूज़ नहीं कर सकते हो, लेकिन अगर टैक्टिकल थ्रेटनिंग हुआ किसी भी कमांडर, किसी भी सोल्जर को, किसी भी कमांडर सिक्योरिटी में प्रॉब्लम हुआ तो आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हो। वहाँ पे जो भी कमांडर हो उसके डिस्पोजल में अगर आर्टिलरी भी हो ना तो वो आर्टिलरी भी उसको यूज़ कर सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बहरहाल जो थर्ड राउंड ऑफ टॉक जो हुआ था मेजर जनरल लेवल का, उस टॉक के बाद ऐसा अभी कुछ खास आउटकम अभी हमें मीडिया में जारी नहीं किया गया है कि क्या बातें हुई क्या नहीं हुई बातें। लेकिन ये चीज़ हो गया है कि june सिक्स के बाद जो है वो डी एक्सेलरेशन का काम शुरू हो चुका है और फिलहाल वहाँ पे कोई भी टेंट नहीं है। दोनों ज, दोनों उस उस जगह पे जहाँ पे लड़ाई हुई थी उस उस जगह पे ना इंडिया के कोई वहाँ पे पर्सनल अवेलेबल है ना ही चाइनीज़ के। अब इसके बाद ईयर्स के बाद जो कॉम्बैट हुआ है उसमें ट्वेंटी इंडियन सोल्जर्स का डेथ हुआ है और करीब करीब किसी में एटी है किसी में सेवेंटी फाइव बता रहे हैं, उतने लोगों लोग जो है वो इंजर्ड हैं। एक और ख़बर आई थी अल जज़ीरा में, उसमें वो कह रहे थे कि 56 पर्सनल जो हैं वो अब बिल्कुल ठीक हो चुके हैं और वो मंडे से ड्यूटी ज्वाइन कर सकते हैं। तो ज़्यादा इंजरीज हम ये समझ सकते हैं कि हमारे इंडियन सोल्जर्स को नहीं हुई है। फिर आज जो है कि टेलीफोन टॉक्स हुआ है जैसे हमारे फॉरेन मिनिस्टर और चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर के बीच में, क्योंकि अभी रिक्स समिट भी होने वाला है रशिया इंडिया चाइनीज़ में, तो उसमें तेईस तेईस june के को इंडिया जो है वो ज्वाइन करेगा चाइना को और वो लोग वहाँ जाके मीटिंग में। अब यूएन यूएन में भी जो है हम अब नॉन परमानेंट मेंबर सेलेक्ट हो गए हैं, तो अब चूँकि एशिया वाले आजू बाजू ही बैठ सामने ही एक साथ ही बैठते हैं तो चाइना के साथ ही इंडिया जाकर वहाँ पे भी कंटिन्यू करके बैठेगा। एक्शन रिएक्शन क्या हो रहा है हमारे इस क्लास के बाद? एक्शन रिएक्शन ये है कि हमारे इंडिया की तरफ से ये एक्शन है कि इंडिया टेल्स की मतलब एम टी एन एल और बी एस एन एल को ऐसा कहा है इंडियन गवर्नमेंट ने न्यू दिल्ली से कि आप चाइनीज़ प्रोडक्ट को यूज़ नहीं करेंगे अपने फोर जी अपग्रेडेशन में। क्या खबर है? खबर ये है कि एक्चुअली पिछले साल जो है वो आपको आ, हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने हुआवेई और ज़ेड टी ई ये दोनों जो चाइनीज़ टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है उनको ऐसा टेंडर मिला था कि एट बिलियन डॉलर्स का वो प्लान था टोटल, और भारत संचार निगम बी एस एन एल और महा टेलीफोन निगम एम टी एन एल इन दोनों को फोर जी अपग्रेडेशन और भी जो अपग्रेडेशन में जितने भी इक्विपमेंट्स लगेंगे और भी सारा कुछ जो लगेगा वो आप वो इन दोनों कंपनी के थ्रू सर्विसेज और गुड्स जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। लेकिन अब वो कैंसिल हो चुका है। वो तो सरकार का ये कहना था कि ये चूँकि पब्लिक का टैक्स पेड मनी है और पब्लिक को ही इससे क्षति पहुँची है, तो हम ये चाइनीज़ को, और किसके वजह से पहुँची है, चाइनीज़ के वजह से पहुँची है, तो हम ये पब्लिक का मनी जो है वो चाइनीज़ को हम नहीं देना चाहते, जिस वजह से हम इसको अबंडन कर रहे हैं। दूसरा प्लान क्या है इंडिया का? दूसरा ये है कि चाहे इंडियन गवर्नमेंट ने ऐसा कहा है कि हम 300 से ज़्यादा प्रोडक्ट के ऊपर, चाइनीज़ प्रोडक्ट के ऊपर हम एक्स्ट्रा टैरिफ लगाना चाह रहे हैं, एक्स्ट्रा टैरिफ और ट्रेड बैरियर्स लगा रहे हैं। एक्स्ट्रा टैरिफ मतलब क्या? एक्स्ट्रा टैरिफ मतलब जैसे कि जैसे हार्ले डेविडसन का अगर कोई बाइक आता है यूएस का, तो उसके ऊपर आप देखो कि जितना उसका दाम होता है उसके उससे हम दुगना यहाँ पर देते हैं। वो इसलिए देते हैं क्योंकि उसमें एक्स्ट्रा टैरिफ लगा होता है, एक्स्ट्रा उसमें इंपोर्ट ड्यूटीज़ और ये सारा कुछ लगा होता है, तो उसका जो दाम है वो एक्चुअली में डबल हो जाता है। और दूसरा ये भी कि भाई अब यूएस डॉलर्स में है तो इंडिया में आके तो थोड़ा सा महँगा हो गई। तो ये इस वजह से अब चाइनीज़ में भी चाइनी चाइना का इतना मार्केट में क्यों चलता है, उसका क्वालिटी कोई चाइनीज़ प्रोडक्ट्स की थोड़ी ना है। क्वालिटी में अगर देखो तो चाइनीज़ प्रोडक्ट तो बिल्कुल ही फिसड्डी है। कुछ कुछ ही ऐसी कंपनी है जो कि ठीक है, नहीं तो सारे फिसड्डी हैं। तो वो इसलिए मार्केट में इतना अपना अप्रोच बना पाते हैं क्योंकि वो उनकी जो जो प्रोडक्ट्स है वो काफ़ी चीप आता है, और जो इंडियन मिडिल क्लास है चीप प्रोडक्ट्स आता है, थोड़ा बहुत काम चल जाता है, जिस वजह से वो जो है मार्केट में पकड़ बना के रखें। अगर ट्रेड बैरियर आ जाएगा तो चाइनीज़ प्रोडक्ट बिल्कुल बहुत ही नॉमिनल हो जाएगा हमारे मार्केट में, जिस वजह से उनका ये कदम हमारे इंडियन न्यू दिल्ली की तरफ से ऐसा लिया गया है। ये भी कहा गया गवर्नमेंट की तरफ से कि ये जो प्लान है वो एटलीस्ट वो april से हम लोग सोच सोच रहे थे और ये अभी आ, बिल्कुल प्रोसेसिंग में है और रिव्यू काफ़ी तेज़ी से चल रहा है और अगले तीन महीने के अंदर हम इस चीज़ को मार्केट में प्रॉपर तरीके से उतार पाएँगे। और ये आत्मनिर्भर जो आह्वान था हमारे प्राइम मिनिस्टर का, उसके अंतर्गत ही इस चीज़ को हम लोग लेकर के आ रहे हैं। ग्लोबल टाइम्स जो है वो newspaper, government funded newspaper है, उनका ऐसा कहना है ये सब सारी चीज़ों के बाद जो गवर्नमेंट ने जो ये डिसाइड किया कि पहले जब इंडियन जनता जब कह रही थी कि हम करेंगे, हम ये करेंगे, बॉयकॉट करेंगे, तो उसमें उनका कोई रिप्लाई नहीं आया। लेकिन जब इंडियन गवर्नमेंट ने आठ बिलियन डॉलर्स का जब कैंसिल करा उन्होंने ट्रीटी, तो उसके बाद जो ये ग्लोबल टाइम्स है उसने ये कहा था एडिटोरियल में, उसमें क्या बताया कि इस तरीके से इंडियन नेशनलिज्म का जो ये इनका जो अभी चल रहा है अंदर इंडिया में, इसके वजह से काफ़ी ज़्यादा सीरियस बिजनेस टाइज जो है वो हार्म होंगे, सिर्फ इंडिया का ही नहीं चाइना का भी। और चाइनीज़ गुड्स को अगर इंडिया में अगर नहीं ग्रो हो पाया अगर ज़्यादा बढ़िया, तो चाइनीज़ गुड्स का जो जगह है वो साउथ एशियन कंट्रीज़ के जो गुड्स हैं जैसे वियतनाम, कंबोडिया, फिर सिंगापुर, ये सब में जितने भी कंट्रीज़ हैं वहाँ पे भी गुड्स अभी धीरे धीरे डेवलप कर रहे हैं, तो वो सारे गुड्स जो हैं वो कैप्चर कर लेगी इंडियन मार्केट को, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आगे चल के हो सकती। अभी इसका एक और कॉन्सिक्वेंसेस हुआ कि जो ओप्पो कंपनी जो थी वो अभी फाइव जी मोबाइल लॉन्च करने वाली थी इंडिया में, लेकिन ये जो जो क्लैश चल रहा है हम दोनों चाइना और इंडिया के बीच में, जिस वजह से उसने अपना वो मोबाइल लॉन्च भी कैंसिल कर दिया फ़िलहाल के लिए। सेकंड एक और ग्लोबल टाइम्स ने भी ट्वीट करा था, उसने ये कहा था कि it is hard to believe कि मूवीज़ में जैसा इंडियंस को दिखाया जाता है कि वो काफ़ी ऑनेस्ट, फ्रेंडली और मॉडेस्ट होते हैं, वो असल ज़िंदगी में इतना नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से मॉन्गरिंग चल रही है ट्विटर पे या फिर नेटिजन्स में, तो वो बिल्कुल ही अपोजिट उनका एक पर्सनालिटी दिखाता है।
तो अभी फ़िलहाल इतना ही अपडेट है। आगे जैसे अपडेट आता है, यूएस में भी अभी यूएसए भी जो इंटरफेयर करने वाली है और बहुत सारी खबर अभी निकल करके आ रही है, तो उसके ऊपर हम लोग अपडेट करते रहेंगे। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.